तालिबान कौन है और क्या चाहता है? तालिबान को पैसा कौन देता है? क्या है तालिबान? कहां से होती है तालिबान की फंडिंग? तालिबान इतना ताकतवर कैसे हो गया? दोस्तों, ये सवाल जो इस वक्त हर इंसान के दिमाग में घूम रहे हैं कि आखिर ये तालिबान ऐसी कौन सी बला है जिसने आफत मचा रखी है और मात्र 10 से 12 दिनों के अंदर पूरे afghanistan में अपना कब्जा कर लिया है। तो दोस्तों चिंता मत करिए, आज हम तालिबान के बारे में आपको कुछ ऐसी बातें बताएंगे जिससे जानने के बाद आपको ये समझ में आ जाएगा कि क्यों और कैसे तालिबान आज इतना ताकतवर बना हुआ है। इन सारी चीजों को जानने के लिए मेरे यानी कि अपने दोस्त bright gyan के साथ वीडियो के बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, अगर हम तालिबान शब्द के मतलब को जानने की कोशिश करें तो पश्तो जुबान में छात्रों को तालिबान कहा जाता है। नब्बे के दशक की शुरुआत में जब सोवियत यूनियन afghanistan से अपने सैनिकों को वापस बुला रहा था, उसी दौरान तालिबान का उभार देखने को मिला। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि पहले तालिबानियों का ये आंदोलन धार्मिक मदरसों में उभरा, जिसके लिए सऊदी अरब ने फंडिंग करी थी। इस आंदोलन में सुन्नी इस्लाम की कट्टर मान्यताओं का प्रचार किया गया था। जब तालिबानियों को ये लगने लगा कि वो बड़े आराम से अपना राज जमा लेंगे, तो दक्षिण पश्चिम afghanistan में तालिबानियों ने अपना अच्छा खासा प्रभाव दिखाया और यहाँ के कई सारे इलाकों में अपना कब्जा जमा लिया। और फिर इसके एक साल बाद 1996 में तालिबानियों ने afghanistan की राजधानी kabul में अपना कब्जा जमा लिया। तालिबानियों ने उस वक्त afghanistan के राष्ट्रपति बने बुरहानुद्दीन रब्बानी को सत्ता से हटाया और साल उन्नीस सौ अट्ठानवे आते आते करीब 90% afghanistan पर तालिबान ने अपना कब्जा जमा लिया था। ये ऐसा समय था जब afghanistan के लोग मुजाहिदीन के आतंक और सोवियत यूनियन की रणनीतियों से उब चुके थे, इसलिए उन्होंने तालिबान का शुरुआत में स्वागत किया। भ्रष्टाचार पर रुकावट, अराजकता की स्थिति में सुधार, सड़कों का निर्माण, कारोबारी ढांचा और सुविधाएं मुहैया कराने के चलते शुरुआत में तालिबान बहुत ही ज्यादा फेमस हो गया। लेकिन यही वो समय था जब तालिबान अपने आप को कुछ ज्यादा ही पावरफुल समझने लगा था, इसलिए इन्होंने सजा देने के लिए कुछ तौर तरीकों को लागू किया, जैसे कि हत्या वगैरह के दोषियों को सार्वजनिक तौर पर फांसी देना और चोरी मामले में दोषियों के अंग भंग करने जैसी सजाएं थी। धीरे धीरे ये चीजें और ज्यादा बढ़ने लगी और फिर पुरुषों के लिए दाढ़ी और महिलाओं के लिए बुर्का पहनना जरूरी हो गया था। अगर कोई इस नियम का पालन ना करता तो उसके खिलाफ कड़े कदम उठाए जाते। तालिबानियों ने afghanistan में टीवी, इंटरनेट, सिनेमा जैसी सभी एंटरटेनमेंट की चीजों को बंद कर दिया था। 10 साल से ऊपर की लड़कियां स्कूल नहीं जा सकती थी और अगर 10 साल से कोई ऊपर की लड़की घर से बाहर निकल रही है तो घर के किसी पुरुष सदस्य के साथ ही निकल सकती थी। इस तरह के कई सारे नियम कानून तालिबानियों ने afghanistan के लोगों पर लगाए, जो उनकी जिंदगी पूरी तरह से नर्क बनाने के लिए काफी थे। और जब ये सारी चीजें हो रही थी तो पूरी दुनिया में तालिबान की बहुत ही ज्यादा थू-थू हो गई। हालांकि तालिबान को बनाने और उसे मजबूत बनाने के इल्जाम से पाकिस्तान लगातार इनकार करता रहा, पर दोस्तों इस बात में कोई संदेह नहीं है कि शुरुआत में तालिबान में जुड़ने वाले लोग पाकिस्तानी मदरसों से ही निकल कर आते थे। जब afghanistan पर तालिबान ने अपना नियंत्रण जमाया था तो पाकिस्तान उन तीन देशों में से एक था जिसने तालिबान की सरकार को मान्यता दी थी। हालांकि पाकिस्तान के अलावा सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात ने भी तालिबान को स्वीकृति दी थी। ये सारी चीजें चल रही होती थी तभी टेररिस्ट ग्रुप अलकायदा 11 सितंबर 2001 को यूएसए में टेररिस्ट अटैक करवाता है और ये अटैक पूरी दुनिया को बदल कर रख देता है। दोस्तों, अलकायदा का लीडर उस समय और कोई नहीं बल्कि सऊदी का टेररिस्ट ओसामा बिन लादेन था और तालिबान ओसामा बिन लादेन को शरण देने में मदद करता था। अब जाहिर सी बात है कि अमेरिका पर हमला हुआ है तो अमेरिका ऐसे नहीं छोड़ने वाला था, इसलिए अमेरिका ने बदला लेने का फैसला किया और afghanistan में जहां जहां टेररिस्ट छुपे हुए थे वहां वहां हमले करवाए, जिसकी वजह से कई मासूम लोगों की भी जानें गई। लेकिन मुजाहिदीन की नॉर्दर्न अलायंस का सपोर्ट लेकर दिसंबर 2001 तक तालिबान को यूएसए पूरी तरह से पीछे कर देता है, जिससे यूएसए का काफी हद तक बदला पूरा हो जाता है। फिर हामिद करजई afghanistan के नए प्रेसिडेंट बनते हैं। 2004 में afghanistan में फिर से एक नया संविधान बनाया जाता है, जिसके तहत वहां इलेक्शन होते हैं और 6 मिलियन से ज्यादा लोग इस इलेक्शन में वोट भी करते हैं। अब हामिद करजई afghanistan के और भारत के अच्छे रिश्ते भी स्थापित करवाते हैं। वहीं दूसरी तरफ यूएसए भी पाकिस्तान में एयर स्ट्राइक्स करवाता है ताकि वहां पर जो तालिबानी मौजूद हैं वो खत्म हो जाएं। और फिर सालों की मशक्कत के बाद 2011 में यूएस फोर्स के द्वारा ओसामा बिन लादेन को भी मार गिराया जाता है। अब इन सभी चीजों के दौरान यूएस ने अपनी आर्मी afghanistan में भेजी थी ताकि वहां पर शांति बनाए रखी जा सके और तालिबान को दबाया जा सके। लेकिन फिर भी तालिबान पूरी तरह से खत्म नहीं होता, बल्कि वो afghanistan के अलग-अलग इलाकों में और आसपास के देशों में किसी न किसी तरह से अपना आतंक दिखाना शुरू कर देता है और ये सारी चीजें लगातार चलती रहती हैं। जिसके बाद 2020 में अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप तालिबान से शांति बनाए रखने के लिए बातचीत शुरू करते हैं। उनका कहना था कि अगर तालिबान अलकायदा जैसे टेररिस्ट ग्रुप से अपने रिश्ते खत्म कर देगा तो अमेरिका अपनी फोर्स को पीछे हटा लेगा और afghanistan छोड़कर चला जाएगा, क्योंकि afghanistan में अमेरिकन सरकार का बहुत ही ज्यादा खर्चा हो रहा था। पूरे 2 ट्रिलियन डॉलर खर्च हुए थे और अमेरिका के लोग भी इस चीज के पूरे खिलाफ थे, क्योंकि वहां के लोगों को ऐसा लगता था कि हम क्यों वहां पर लड़ाई लड़ने के लिए जाएं जो हमारी जगह है ही नहीं। ऊपर से जनता के पैसे बिना फालतू के जंग में खर्च हो रहे थे, इसलिए जनता और भी ज्यादा बौखलाई हुई थी। अमेरिका के पीछे हटने के कारण ही आज तालिबान अपने सबसे मजबूत समय में चल रहा है, जहां आज इनके पास पिचासी हजार से भी ज्यादा लोग मौजूद हैं जो लड़ने कटने मरने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। और इनका सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है कि कैसे भी करके ये पहले पूरे afghanistan पर कब्जा जमाएं और फिर ये कहना गलत नहीं होगा कि afghanistan को कुछ सालों तक चलाने के बाद ये आसपास के पड़ोसी देशों में भी अपनी हुकूमत कायम करें और आगे बढ़ें। इसलिए इन्हें अभी से रोकना बहुत जरूरी है, जो अगर अमेरिका चाहता तो कर सकता था, क्योंकि कहीं ना कहीं तालिबानियों से पहले अमेरिका ने मुजाहिदीन को afghanistan में अपना विस्तार करने में बहुत मदद की थी, न सिर्फ पैसों में बल्कि हथियारों में भी, और उसी को देखकर तालिबानियों को लगा कि ये भी अपना विस्तार कर सकेंगे, इसलिए कहीं ना कहीं इसमें अमेरिका का बहुत बड़ा हाथ है। अब आपका इस पर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा।